Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. Aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। आ, सबसे पहले ग्लोबल न्यूज़ की बात करेंगे, फिर कुछ India specific economic specific news की बात और कुछ स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आ, आज भी नॉलेज सेक्शन है लास्ट तक, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है, कुछ हेल्थ सेगमेंट पे है तो उसके बारे में ज़रूर बात करेंगे। और आ, Yadnya coupon code जो है ये लाइव है on model portfolios. Model portfolios का थर्टी फर्स्ट मार्च तक का जो परफॉर्मेंस वगैरह है वो भी हम अपडेट करते रहते हैं। Every month we updated for people who have not subscribed. जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनको तो डेली परफॉर्मेंस पता चलता है, बट जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है for them also we regularly update about our performances. तो रिसेंटली अभी आपको शायद ईमेल भी आया होगा, अगर आप एक आपने लॉग इन किया है कभी हमारी वेबसाइट पे और नहीं किया है तो you can check it on our website investyadnya dot in and accordingly take a call. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ग्लोबल न्यूज़ के बारे में। तो यूएस मार्केट्स थोड़ा मिक्स रहा, आम, थोड़ा सा डिक्लाइन था दो तीन दिन से, बट आज थोड़ा सा एक पॉजिटिविटी रही मार्केट में, मेजरली because उनका जो पीएमआई नंबर है, जैसे India का पीएमआई नंबर कितना आया अभी 59, राइट? तो वहाँ पे जो पीएमआई नंबर आया फॉर सर्विस, सर्विस का पीएमआई नंबर लेट आता है, मैन्युफैक्चरिंग का पहले आता है, तो वो बिलो एक्सपेक्टेशन आया। ठीक है, तो ये <laughs> इंटरेस्टिंग है वहाँ पर। जैसे मैंने बताया ना कि वहाँ पर अगर इकोनॉमी अच्छा नहीं कर रही है तो लोग ज़्यादा खुश होते हैं, मतलब मार्केट, लोग मतलब मार्केट ज़्यादा, स्टॉक मार्केट ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि अगर इकोनॉमी अच्छा नहीं कर रही है मतलब तो मार्केट को ये लगता है इसका मतलब इंटरेस्ट रेट्स फटाफट गिराएगा फेड, क्योंकि इन्फ्लेशन भी एक मोर और लेस कंट्रोल में है, मतलब तीन परसेंट है, टू परसेंट का टारगेट है, अंडरस्टैंड राइट, बट मतलब it's not something कि which is completely out of hand, right. तो अब वो कंट्रोल में है, बट अभी फेड का देख रहा है, फेड कह रहा है यार ग्रोथ भी है और इन्फ्लेशन भी कंट्रोल में है, ठीक है, तो इंटरेस्ट रेट्स कम करने ही क्यों है, कॉम्प्लिकेशन करनी क्यों है, इंटरेस्ट रेट कम किए फिर से इन्फ्लेशन बढ़ गया तो राइट, और ग्रोथ तो आ ही रही है। तो ये सारे चक्करों में कि कोई भी चीज़ इस तरह से पॉजिटिव दिखती है कि वहाँ पर ग्रोथ अच्छी हो रही है तो वो मार्केट उसको नेगेटिवली लेती है, और कोई भी चीज़ ऐसी दिखती है कि ये शायद ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही तो मार्केट पॉजिटिवली लेती है उसको। तो यही चीज़ हुई कि पीएमआई नंबर आया तो वो थोड़ा सा एक्सपेक्टेशन से कम आया, 52.3 समथिंग का एक्सपेक्ट, 52.7 का एक्सपेक्टेशन था, ठीक है, वो एक supply management non manufacturing PMI का आया 51.4, तो मार्केट को अच्छा लगा, तो थोड़ा सा पॉजिटिव बायस मार्केट कर रहा। बॉन्ड यील्ड्स अभी भी वो 4.36 के आसपास चल रहे हैं, और यूएस फेड चेयरमैन जो हैं वो कंसिस्टेंटली कोई ना कोई कहीं ना कहीं इवेंट में जाके स्पीच देते हैं और उसकी वजह से मार्केट थोड़ा बहुत रिएक्ट कर रहा है, ठीक है। वो थोड़ा बोलते हैं कि इंटरेस्ट रेट्स देखेंगे हम, करेंगे या नहीं करेंगे, हम डेटा पॉइंट्स देखेंगे उसके हिसाब से सोचेंगे। और कभी-कभी वो बोलते हैं, कभी किसी एक स्पीच में बोलते हैं कि नहीं मुझे फिर भी लग रहा है एक दो तो हो जाएंगे, तो उसके हिसाब से मार्केट वहाँ पे बेसिकली सी मार्केट में इंटरेस्ट रेट्स कम क्यों चाहिए स्टॉक मार्केट को? इंटरेस्ट रेट कम होगा तो लोन आराम से मिलेगा लोगों को, ठीक है, और कंपनीज को, तो they will buy more, buy more means more demand, more demand means stock market will do well. तो ये एक सिंपल इंटरेस्ट रेट्स, मतलब स्टॉक मार्केट को लो इंटरेस्ट रेट्स पसंद है क्योंकि that's how economy grows, that's how people get more money, ठीक है। और अगर इंटरेस्ट रेट्स हाई हैं तो स्टॉक मार्केट के लिए वो अच्छा नहीं रहता है, but still economy is doing well and that's why this complication is occurring, ठीक है। कुछ, अ, World Bank ने इंडियन इकोनॉमी को बोला कि 2024, नॉट एफ वाई, ठीक है, बट कैलेंडर ईयर के बारे में उन्होंने कहा 7.5% का प्रोजेक्टेड ग्रोथ बोल दिया है उन्होंने, ठीक है, और ये 1.2% से बढ़ाया है, ठीक है, 1.2% से, तो मतलब आप ये देखो 6.3% था 2024 में, अब उन्होंने 7.5 कर दिया है। आई थिंक, uh, एस बी आई जो है वो सबसे ज़्यादा है इस टाइम, उनका कुछ 8% है, हाँ, two thousand F Y twenty five का है उनका, और बाकी सभी अभी 7 और 7.5 की रेंज में है, ठीक है। तो अभी थोड़ा World Bank ने 7.5 किया है, बट बाकी अगर हम देखेंगे मोस्टली जो प्रेडिक्शंस आ रहे हैं वो 7 टू 7.2 आ रहे हैं, और ये सब ज़्यादातर थर्ड क्वार्टर की जब eight point eight plus percent, uh, G D P growth rate हुआ तो उसके बाद ये सब अपग्रेड्स हो रही हैं, तो ये चीज़ें चलती रहेंगी, ठीक है। तो वही हम लोगों को यही बोलते हैं कि इन सब चीज़ों पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा एक एंटरटेनमेंट वैल्यू और थोड़ा नॉलेज वैल्यू के हिसाब से लेना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत फास्ट चेंज होती है और इनको प्रिडिक्ट करना इस तरह के नंबर्स को बहुत ज़्यादा टफ होता है, राइट, और प्रेडिक्शन हो भी नहीं सकता है प्रॉपरली, तो इस-, इसलिए ये नंबर्स चेंज होते रहते हैं। आप ये देखो कि अभी तक एफ वाई ट्वेंटी फोर के भी नंबर्स जो हैं, कई कंपनी, कई जो एनालिस्ट हैं वो अपग्रेड कर रहे हैं, डाउनग्रेड कर रहे हैं, मतलब अभी भी वो कर रहे हैं कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में शायद इतना जी डी पी ग्रोथ हुआ होगा, जबकि वो खत्म हो गया। तो this is how it works. High crude oil prices जो है एक डेफिनेटली एक थोड़ा सा इकोनॉमी के लिए, इंडियन इकोनॉमी के लिए अब क्वेश्चन मार्क फिर से बन रहा है, वो ऑलमोस्ट 89 डॉलर टच हो रहा है, ठीक है। तो वो एक चीज़ जैसी 90 डॉलर के आसपास थोड़ा ये आता है तो ओवरऑल एक ये इम्पैक्ट डालना शुरू कर देता है किस चीज़ पे, इन्फ्लेशन पे भी, क्योंकि ऑफकोर्स इंपोर्ट हो रहा है तो इन्फ्लेशन पे, राइट, हमारे इंपोर्ट बिल पे, तो हमारा कैपिटल अकाउंट डेफिसिट पे इम्पैक्ट होने लग जाता है, गवर्नमेंट हमारे डॉलर पे, हमारे मतलब रुपी जो है उसके ऊपर स्ट्रेस बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, रॉ मटेरियल प्राइसेस बढ़ जाते हैं बहुत सारी कंपनीज के, जैसे पेंट कंपनी है, केमिकल कंपनीज हैं, राइट। तो ये सारा जो है एक साथ काफ़ी सारा इम्पैक्ट जो है हायर crude oil prices का टिपिकली रहता है।
तो अब ये वापस 89 डॉलर पे पहुंच गया है और उसके रीजंस मेजरली जो हैं वो तो कुछ पॉजिटिविटी है from China market as well. China के जो पीएमआई नंबर्स आए हैं वो थोड़े पॉजिटिव आए हैं दोनों मैन्युफैक्चरिंग के और सर्विसेज के, ठीक है। तो थोड़ा सा मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि भाई चाइना में डिमांड वापस आ जाएगी, थोड़ा सा अच्छा चल रहा है तो वहाँ से शायद डिमांड आएगी क्रूड ऑयल की। फिर यूएस मार्केट के भी नंबर्स अभी तक अच्छे आ रहे हैं, राइट, उनका जीडीपी नंबर भी ठीक ठाक आया, अबव एक्सपेक्टेशन आया, और मोस्टली जो भी पीएमआई नंबर भी पॉजिटिव आया तो मैन्युफैक्चरिंग का, तो ये सारी चीज़ें भी अच्छी चल रही हैं। तो अगेन वहाँ से भी डिमांड एक्सपेक्टेशन है कि भाई बढ़ेगी, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ओवरऑल ग्लोब में जो एक्सपेक्टेशन था कि बहुत ही ज़्यादा बुरा होगा इन्फ्लेशन की वजह से प्रॉब्लम्स आएंगी, बट वो उतनी शायद आई नहीं, ठीक है। और इसकी वजह से थोड़ा सा वो रिबाउंड हुआ ऑयल की डिमांड एक्सपेक्टेशन से। दूसरा सप्लाई का तो वो कट कर ही रहे हैं, मतलब ओपेक है वो तो, मतलब वो तो नाम से ही कार्टेल है, तो उनका काम ही यही है कि भाई सप्लाई को कम कर दो ताकि प्राइस थोड़ा सा बढ़े और उनको पैसा ज़्यादा मिले, and that's what their major, most of the countries have their major revenue from it. तो वो ऑफकोर्स उस पर काफ़ी कंट्रोल रखते हैं। तो वो सप्लाई मतलब कम होती ही जा रही है और एवरी डे मतलब उनके कुछ मंथ के टारगेट्स हैं तो वो काफ़ी सारे कंट्रीज मीट कर रहे हैं, ठीक है। और थोड़ा बहुत मिडल ईस्ट वगैरह के जो है टेंशन हैं ये भी फैक्टर्स हैं। तो तीन फैक्टर्स बेसिकली अभी ये एट्टी नाइन डॉलर के आसपास पहुंच गया, which is as I said एक थोड़ा सा India के लिए एक नेगेटिव ये चीज़ें चलती हैं। जब मतलब mostly what I have heard is anything above eighty it starts pinching overall India's economy. Tesla से न्यूज़ आई, अगेन रिपोर्ट है, सोर्सेज से है, यूके फाइनेंशियल टाइम ने बोला है कि भाई जो Tesla है वो टू से थ्री बिलियन डॉलर का एक इलेक्ट्रिक प्लांट, इलेक्ट्रिक कार का प्लांट India में सेटअप करने का प्लान कर रही है। मोस्टली अप्रैल में या मतलब मई अप्रैल में they will start looking for a place. They are, मतलब उन्होंने ये भी बताया कि Maharashtra, Gujarat and Tamil Nadu is three states which they are basically looking at, ठीक है। और वो गीगा फैक्ट्री मॉडल पे काम करते हैं कि गीगा फैक्ट्री मतलब एक जगह फैक्ट्री लगेगी और आसपास सब सप्लायर्स भी जो हैं उसी आसपास वहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह का थॉट प्रोसेस चल रहा है और काफ़ी सारी गवर्नमेंट भी जो ये नई नई पॉलिसीज़ आ रही हैं, ईवी पॉलिसीज़ वगैरह जो हैं, काफ़ी ज़्यादा इस Tesla को कि इस इन्वेस्टमेंट को मेरे को लगता है कि एक्सपेक्ट करने के चक्कर में भी वो थोड़ी सारी चीज़ें उसके हिसाब से भी बन रही हैं ईवी पॉलिसीज़ India में कि Tesla can start making in India and then selling also in India. तो उसके ऊपर ही काफ़ी गवर्नमेंट का फोकस है। Blackstone जो काफ़ी बड़ा प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर बोल लीजिए आप, राइट, तो हेज फंड है आई वुड से। तो Blackstone जो है वो दे आर सेइंग कि two billion dollar yearly they are planning to invest in India, ठीक है। तो उन्होंने almost fifty dollar, fifty billion dollar invest किया हुआ है, तो कुछ कुछ उन्होंने एग्जिट भी किए हैं, अभी थर्टी बिलियन डॉलर अभी भी उनका India में है। They are saying twenty billion, two billion dollar every year they will invest. तो इट्स इंटरेस्टिंग, ठीक है। एक बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल आया कि दे वर सेइंग कि India की जो मार्केट कैप है, ओवरऑल जो हमारी स्टॉक मार्केट कैप है, वो टेन ट्रिलियन डॉलर की हो सकती है बाई 2030। अभी कितनी है? अराउंड 4.5 ट्रिलियन डॉलर। अभी हम वर्ल्ड की स्टॉक मार्केट में फिफ्थ लार्जेस्ट स्टॉक मार्केट है हमारी, हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी भी है और स्टॉक मार्केट भी हमारी फिफ्थ लार्जेस्ट है। तो लार्जेस्ट किसकी है वो कोई बताने की ज़रूरत नहीं है, यूएस इज द लार्जेस्ट, ठीक है, 44.7 ट्रिलियन डॉलर। अब इंटरेस्टिंग देखो आप, उनकी जीडीपी 25 ट्रिलियन डॉलर की है, मार्केट 44.7 ट्रिलियन डॉलर की है। चाइना उल्टा है, चाइना इज 9.8 ट्रिलियन डॉलर की स्टॉक मार्केट है, I think GDP is around 17 trillion dollar, right. तो वो काफ़ी कम है, of course because of the reasons that it is China, right. Japan की भी आई थिंक इकोनॉमी जो है वो ऑलमोस्ट आई थिंक कुछ फोर फाइव ट्रिलियन डॉलर है, फोर के आसपास है जहाँ तक मुझे याद है, और मार्केट जो है वो सिक्स ट्रिलियन डॉलर है। हांगकॉन्ग सेपरेट है चाइना से, तो उसकी फोर्थ लार्जेस्ट मार्केट है, that is 4.8 ट्रिलियन डॉलर। तो अगर हांगकॉन्ग को चाइना में मिला ले तो it becomes then clear closer to Chinese GDP, तो then it is almost almost 14.6, 14.7 trillion dollar जो है ओवरऑल चाइनीज मार्केट बन जाती है। तो India जो है फिफ्थ लार्जेस्ट है with around 3.5 trillion dollar GDP and 4.5 trillion dollar market, ठीक है। तो अब इसका जो है एक्सपेक्टेशन है इनका ये है कि 10 ट्रिलियन डॉलर मार्केट हो जाएगी बाय 2030, तो नेक्स्ट सिक्स ईयर्स में it will become little more than double. Let's see how it goes, ठीक है। NSE ने चार और इंडिसेस जो हैं लॉन्च किए हैं। अब ऑफकोर्स NSE के इंडिसेस ही चलते हैं मोस्टली। अगर हम इंडेक्स फंड्स और ईटीएफ्स की बात करें तो मेरे ख्याल से I think more than 90% शायद मार्केट शेयर जो है वो NSE के इंडिसेस से टैगिंग का है। तो वो ऑफकोर्स नए नए इंडिसेस लॉन्च करते रहते हैं और हमें भी पता है कि राइट मोमेंटम इंडेक्स हो गया है, अल्फा इंडेक्स हो गया है, राइट वैल्यू इंडेक्स, और बहुत सारे उसमें भी टाइप है, लिक्विडिटी इंडेक्स, और उसमें भी कॉम्बिनेशन है alpha liquidity, alpha low volatility, तो वो काफ़ी सारे और भी टाइप्स के डिविडेंड, डिविडेंड इंडेक्स भी है। तो काफ़ी सारे इंडिसेस जो हैं निफ्टी ने काफ़ी इनोवेशन करके क्रिएट किए हुए हैं। अब चार ऐसे और इनोवेटिव इंडिसेस उन्होंने लॉन्च किए हैं। अब देखते हैं इसके ऊपर इंडेक्स फंड और ईटीएफ बनते हैं क्या। एक तो उन्होंने किया है निफ्टी टाटा ग्रुप 25% कैप, कि टाटा ग्रुप की कंपनी लेंगे उसमें 25% की कैप है भाई, कोई भी कंपनी 25% से ज़्यादा नहीं होगी। सेकंड उन्होंने किया है निफ्टी 500 मल्टी कैप India मैन्युफैक्चरिंग 50 30 20, ठीक है। तो multi cap fund, multi cap index है, 50% लार्ज कैप में, 30% मिड कैप में, 20% स्मॉल कैप में, बट मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड कंपनीज में डालेगा। फिर उन्होंने निफ्टी 500 मल्टी कैप इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर का भी इंडेक्स लॉन्च किया, और एक Nifty mid cap mid and small health care, तो हेल्थ केयर में मिड एंड स्मॉल कंपनीज में वो इन्वेस्ट करेगा। तो ये चार इंटरेस्टिंग, अब यही थीम्स चल रही हैं, मैन्युफैक्चरिंग, इंफ्रा और हेल्थ, राइट। और टाटा के ग्रुप की कंपनीज अच्छी कर रही हैं, तो ऑफकोर्स जैसे जैसे ये चीज़ें होती हैं तो of course they also make, they also we want to make, they are also private company, they also want to make money. तो ये चार नए इंडेक्सेस बेसिकली मार्केट में आए हैं।
ठीक है ना, मतलब ईटीएफ इंडेक्स में ही इतना कंफ्यूज कर दो कि इतने सारे हो जाएं कि लोग इसी में कंफ्यूज हो जाएं कि कौन सा ईटीएफ और इंडेक्स खरीदना है, ये तो छोड़ ही दो कौन सा म्यूचुअल फंड खरीदना है या कौन सा स्टॉक खरीदना है। ठीक है, अब कुछ स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के ऊपर आते हैं। तो Adani Green now has become a first company with 10 gigawatt, 10,000 megawatt renewable energy capacity, which is very good I think. ठीक है, तो अब उनकी ऑपरेशनल capacity ऑलमोस्ट 7.3 गीगावाट जो है उसमें से सोलर है, 1.4 विंड है और 2 जो है वो सोलर और विंड का हाइब्रिड है। उनका एम पता है क्या है आपको? तो भाई मतलब वो वैल्यूएशंस वगैरह जो इस एम की वजह से है कि 10 है अभी और एम है 45 करने का। ठीक है, तो 4.5 times in next 6 years is what they are planning and that's why that the whole valuation और ये सारी चीज़ें जो उसको हैं वो उस एग्रेशन की वजह से ही है। Avenue सुपरमार्ट का कुछ अपडेट आया कल, वो मोस्टली इनिशियली अपडेट बता देते हैं। ठीक है, तो 20% top line growth is what they are saying in quarter, March quarter में। अब ये थोड़ा सा पॉजिटिव है क्योंकि लगातार एक 10-15% के आसपास चल रहा था लास्ट 2-3 क्वार्टर से। तो रिटेल सेक्टर में भी कुछ इश्यूज चल रहे थे, वहाँ पर भी हेडविंड्स थी, फिर इनका expansion of stores was also not that much, तो वो सारी चीज़ें चल रही थी। ठीक है, तो but now this 19.9% number is looking good and let's see how the result comes. तो अब रिजल्ट आएंगे तो फिर we will talk more about it. L&T Finance का भी एक अपडेट आया क्यू फोर का, तो उन्होंने भी कहा कि भाई हमारा जो है रिटेल लोन बुक वो 80,000, अब रिटेल पे बहुत फोकस है L&T Finance का, तो वो पूरा का पूरा अपना एक कॉर्पोरेट लोन बुक उसको बिल्कुल सबसाइड कर रहे हैं और रिटेल पे पूरा फोकस कर रहे हैं। तो उसमें 31% का ग्रोथ है रिटेल लोन बुक में उनका, और उन्होंने कहा है कि 15,000 करोड़ जो है हमने डिसबर्समेंट की है इस क्वार्टर में, 15,000 करोड़ के लोन, जिसमें 33% का ग्रोथ है, तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ उन्होंने दी है। Federal Bank का भी वो मतलब अपडेट्स आया, उन्होंने 20% ग्रोथ बोला है अपने ग्रॉस एडवांसेस में in March F Y twenty four quarter. ठीक है, और टोटल उनके पास डिपॉजिट है वो भी 18% से बढ़े हैं, वो two point five two lakh, two point five two lakh crore जो है वो हो गए हैं। वोडाफोन आइडिया के शेयर होल्डर्स ने अब 20,000 करोड़ रुपीज़ का फंड रेज जो है वो अपडेट कर दिया है, मतलब वो अप्रूव कर दिया है। फंड रेज तो उनका कंसिस्टेंटली अपडेट रहता है, 45,000 का करोड़ का भी किया था उन्होंने फरवरी में, बट मतलब ऑफकोर्स मतलब it's not that easy for them to raise money, right. तो अभी वो कुछ शायद फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर की उनकी बात चल रही है, तो आप सब समझदार हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, तो इन सब चीज़ों में मोस्टली जब कोई भी लोन नहीं दे रहा तो please public also should not give, that's what we think. ठीक है, Indian Oil, ये बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल था ब्लूमबर्ग पे, क्योंकि न्यूक्लियर एनर्जी मतलब India काफ़ी सारी एनर्जी के ऊपर बात कर रहे हैं, राइट। हम हाइड्रोजन के ऊपर मैंने भी वीडियो बनाया है स्टॉकोमीटर सब्सक्राइबर्स के लिए कि how hydrogen as a fuel India is focusing on, right. Natural gas के ऊपर काफ़ी बात चलती ही रहती है, राइट। कोल पे भी we are focusing, solar, wind, hydro, right. But अभी न्यूक्लियर पे भी काफ़ी बात चल रही है और इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग एक कंपनी, अभी कोई कंपनी नहीं थी क्योंकि ऑफिस स्टेट रन रहता है मोस्टली, राइट, काफ़ी स्टेट का कंट्रोल रहता है और न्यूक्लियर एनर्जी।
बट Indian Oil जो है in talks with state nuclear firm for small reactors. तो वो एक स्मॉल न्यूक्लियर रिएक्टर्स का प्लान कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि ऐसे हमें क्लीन पावर यूज चाहिए अपनी रिफाइनरीज को सेटअप करने के, मतलब हमारी रिफाइनरीज के लिए उतना पावर यूज लगता है कि हम उसके लिए एक न्यूक्लियर पावर सेटअप कर सकते हैं क्या। तो उसकी डिस्कशन चल रही है और ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा, राइट, कि अगर इतने छोटे छोटे nuclear power plants and they can be controlled well, right, and it is a clean fuel ultimately and it is for long term also, right. तो मतलब सबसे लोएस्ट कॉस्ट फ्यूल माना जाता है ये वर्ल्ड में, but of course it has its own risk, तो वो रिस्क कम करने हैं, that is what it is. But otherwise nuclear power जो है वो एक काफ़ी मतलब क्लीन और एक अच्छा फ्यूल माना जाता है वर्ल्ड में, जिसमें बहुत कम कॉस्ट भी रहती है, मतलब इनिशियल सेटअप कॉस्ट है बट उसमें एक्सपर्टीज जो है बहुत हाई है, तो वो एक्सपर्टीज बिल्ड करनी है। और India is I think working on doing various things and I think even China is doing lot of investment in this nuclear power. And, and India is, we both are very power hungry countries because we are fast growing economies. तो वो सारी चीज़ें बेसिकली इस पे रहेंगी, ठीक है। So that is all I have on the, uh, overall news, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं आज के नॉलेज सेक्शन की। तो जैसे मैंने बताया कि अभी हमारा एक सेशन हुआ था मुंबई में और पूना में भी है, तो वो मतलब बेसिकली सेशन वाज ऑन कि how to manage your retirement corpus, right. तो वो mostly thought process for people for who are retired are nearing retirement, financially free, near financial freedom, तो वो सब वो प्रोफाइल के मोस्टली लोग थे। तो there are lot of discussion on health insurance, right. कितने का लेना चाहिए, दो लाख का बहुत है, तीन लाख का बहुत है, कंपनी का बहुत है, पाँच लाख का बहुत है, दस लाख का बहुत है, किस सिटी में कितना, मैं इसमें जाता हूँ, इसमें जाता हूँ। तो एक typical, right, because health is a biggest risk, right. हम इमरजेंसी फंड क्रिएट करते हैं, हेल्थ फंड क्रिएट करते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, तो एक सबसे बड़ा रिस्क एक अगर पूरे फाइनेंशियल प्लानिंग में रहता है वो हेल्थ रिस्क रहता है, राइट। तो उसमें हम of course when I also make plans, तो उसमें एक health insurance plays a very very important part. तो कितना लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए, तो उसमें काफ़ी सारे डिस्कशन होते हैं कि यार कितना, कई कई लोग एक करोड़ का भी हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं और कई कई लोग दो तीन लाख रुपए का भी सोचते हैं कि इनफ है। तो एक काफ़ी डिफरेंट थॉट प्रोसेस है उसमें, राइट, कि वन सी आर का कुछ ज़्यादा नहीं है क्या, ठीक है, और तीन लाख का कुछ कम नहीं है क्या, तो वो है कितना सही। तो इसके ऊपर बेसिकली अब again this there is no right answer और I can not give answer to you because it depends on, it's very personalised decision कि आप कौन से सिटी में रहते हैं, आप किस टाइप के हॉस्पिटल्स में जाते हैं और आपकी बैकग्राउंड, राइट, अब जेनेटिकली कोई इशू है क्या, एडवाइस मतलब डिजीज़ वगैरह का, कितने हेल्दी हैं, how do you keep yourself. तो बहुत बहुत सारी चीज़ें फैक्टर्स होते हैं कि एक आप राइट हेल्थ इंश्योरेंस का कॉर्पस हम या मतलब, अ, अपने लिए क्रिएट करें, मतलब कितना हेल्थ इंश्योरेंस हमें लेना चाहिए। बट अब ये जो शेयर कर रहा हूँ एक इमेज, तो ये इंटरेस्टिंग है कि भाई ओके, जैसे मैंने बोला कि काफ़ी ज़्यादा लोग कभी कभी बहुत कम भी लेते हैं, बहुत ज़्यादा भी लेते हैं, तो ये एक इंटरेस्टिंग समझना ज़रूरी है। तो डिटो ने बहुत इंटरेस्टिंग नंबर दिया कि एवरेज कॉस्ट क्या है डिफरेंट सर्जरीज की, क्योंकि मेजरली ज़्यादा खर्चा हेल्थ में कब होता है कि कोई सर्जरी हो, राइट, और हॉस्पिटलाइजेशन हो लॉन्गर ड्यूरेशन का।
तो वही मेजरली रहता है but again it you can not generate because there are so many of things but ये एक अच्छी लिस्ट है मेरे को लगता है कि जिसमें मेजरली आपको एक आइडिया लग जाएगा कि यार कितना खर्चा होता है। अभी जैसे मतलब यहाँ पर लिखा है कैटरेक्ट सर्जरी का थर्टी फाइव थाउज़ेंड का होता है, ब्रेन ट्यूमर उन्होंने लिखा है चार लाख रुपए का एक एवरेज होता है। ऑफकोर्स अब आप मैक्स हेल्थ हेल्थ में जाओगे, मैक्स हॉस्पिटल में जाओगे या मैदान मेदांता में जाओगे, राइट, या फिर फोर्टिस में या अपोलो में जाएगा तो of course this will be higher, this is average number which they have given, right. तो वो वो depends on that as well. But अभी बाईपास सर्जरी है वो तीन लाख रुपए की है, तो अभी वन ऑफ माई रिलेटिव्स, मतलब दूर के रिलेटिव्स की बाईपास सर्जरी हुई तो सब कुछ मिला के अराउंड three point seven, three point eight का खर्चा हुआ। तो मतलब this is ballpark I think right. और एक अच्छे हॉस्पिटल पूना में हॉस्पिटल में हुआ था, तो आई थिंक दिस इज, इसलिए मेरे को थोड़ा थोड़ा चेक किया तो मैंने I think this was okay. ऐसे heart valve replacement three point seven, heart angioplasty one point seven, hernia की बत्तीस हज़ार में होती है, हिप रिप्लेसमेंट तीन लाख में होता है, नी रिप्लेसमेंट दो लाख में होता है। सबसे लिवर ट्रांसप्लांट ऑफ कोर्स सबसे ज़्यादा है, ट्वेंटी थ्री लाख रुपीज़ का ऑलमोस्ट होता है। Stem cell bone marrow, right, typically cancer patients का ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव लाख रुपीज़ का हमारा खर्चा रहता है। तो बेसिकली ये आपको एक आइडिया दे देगा कि यार शायद आपको एक करोड़ भी एज आई सेड कि is too much I think for health insurance, and maybe two three lakhs is too less, mostly which companies give. काफ़ी सारी कंपनी दो तीन लाख रुपए का ही हेल्थ इंश्योरेंस देती है, तो वो भी इट्स टू लेस। तो समवेयर जो अगर हम ओवरऑल एक हेल्थ इंश्योरेंस का देखें तो इट लाइज समवेयर बिटवीन। तो हमारे लिए एक depending on cities and type of hospitals you go, हम टिपिकली रेंज जो बोलते हैं वो फाइव टू ट्वेंटी की बोलते हैं कि पाँच लाख अगर आप एक छोटे सिटी में रहते हैं और एक नर्सिंग होम वगैरह में जाते हैं तो मिनिमम आपके पास एक पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए। और एक आप बड़े सिटी में, मुंबई टाइप के सिटी, बैंगलोर टाइप के सिटी में रहते हैं, राइट, और मतलब you go to a good hospital and something, तो एक ट्वेंटी लाख रुपीज़ तक का health insurance you should have, right. तो typically that's the range we mostly give, but again as I said it depends on the profiles and as well. तो ज़्यादा भी बताया है लोगों को, तो ऐसा नहीं है, but this is what I wanted to show you कि ये डिस्कशंस बहुत होते हैं, तो आई थॉट कि ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि कितना हमारे लिए हेल्थ या हेल्थ फंड भी बनाना है कि कितना होना चाहिए, राइट। बहुत सारे लोग हेल्थ फंड बना के रखते हैं कि सिक्सटी फाइव हो गए तो हेल्थ इंश्योरेंस नहीं मिल रहा है या बहुत महंगा पड़ रहा है, राइट। तो उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है कि यार कितना पैसा खर्च होगा, ठीक है, अगर बाई चांस हॉस्पिटलाइजेशन होता भी है तो ये एक अच्छा नंबर है। एंड uh, तो we can be in that ballpark, एक अंडरस्टैंड कि ठीक है एक या दो वर्स्ट केस में एक बार हुआ, दो सर्जरी हो गई साल में, तो मेरे को कितना खर्चा बेसिकली रखना है एक वर्स्ट केस सिनेरियोज में। So that's why I want, I thought that I will share this with you. मेरे को बहुत अच्छा लगा ये नम, इनका, बिकॉज ये एक साथ कभी कभी मिलता नहीं है, आपको नंबर्स मिलते हैं इधर उधर से, तो but it is not right, but I think they have done a good research on it. That is all I have. Have a great time at दोस्तों। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, ठीक है, और अगर आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज के साथ शेयर कर सकते हो that will be great. Thank you so much, have a great time ahead. जय हिंद।